ओके, बेसिकली हम बात करने वाले हैं एक इंटरनेशनल एजेंसी जिसका नाम है UNICEF United Nation Children Emergency Fund UNICEF ठीक है। ये एक इंटरनेशनल एजेंसी जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ जो यूनाइटेड जो यूनाइटेड नेशन ने शुरू की थी। अब बात करते हैं क्यों शुरू की थी। बेसिकली वर्ल्ड वॉर टू जो कि हुआ था 1939 से लगा करके 1945 तक, इस दौरान क्या हुआ था, जो चिल्ड्रन हैं उन पे कई सारे अब्यूज़ हुए थे, कई सारे प्रॉब्लम का सामना किया करना पड़ा था फीमेल्स को, चिल्ड्रंस को और पूरी की पूरी जनता को एक्चुअली में। लेकिन ये ऑर्गेनाइजेशन इसलिए चालू हुई ताकि जो फीमेल्स हैं जिनके बच्चे हैं उन दोनों को अच्छी केयर प्रोवाइड की जा सके। ये इसका बेसिक एम था। तो इसलिए शुरू हुई 1946 में, मतलब कि वर्ल्ड वॉर एंड होने के, वर्ल्ड वॉर सेकेंड के एंड होने के एक साल बाद 46 में। तो 1946 में ये शुरू हुई, यूनाइटेड नेशन में शुरू हुई। इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यूयॉर्क में है। अब इसने क्या किया कि ये इंटरनेशनल एजेंसी है, मतलब कि ये दूसरी नेशंस को भी हेल्थ केयर सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है। तो ये कैसे करवाएंगी, उन, उनके लिए इन्होंने रीजनल ऑफिस बनाया। पहले इन्होंने साउथ एशिया में एक रीजनल ऑफिस बनाया जो कि था काठमांडू में, लेकिन अब ये इतनी बढ़ चुकी है कि अब ये हर कंट्री में भी अपना एक हेडक्वार्टर बना चुकी है, जैसे कि इंडिया में हेडक्वार्टर दिल्ली में है। तो अब बात कर लेते हैं इसके ट्रायड की। बेसिकली ट्रायड क्या होता है? ट्रायड का मतलब ये होता है कि तीन चीज़ें एक्चुअली में अपन देखते हैं उसमें। तो सबसे पहले अपन स्ट्रक्चर देखेंगे, दूसरी बात अपन इसका फंक्शन देखेंगे और तीसरी बात अपन इसका कैंपेन देखेंगे। कैंपेन क्या होता है ये सब बात करेंगे अपन इसकी। गोबी कैंपेन इसका, इसके बारे में अपन देखेंगे। सबसे पहले अपन ने बात की थी स्ट्रक्चर की। तो स्ट्रक्चर क्या होता है? स्ट्रक्चर में भी इसका एक ट्रायड है, मतलब कि तीन चीजें होती है स्ट्रक्चर में भी। सबसे नीचे मतलब कि सबसे पहले होता है एग्जीक्यूटिव बोर्ड, अब है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, अब तीसरा है सेक्रेटरीट। ठीक है, एग्जीक्यूटिव बोर्ड का मतलब ये होता है कि वो जो होता है हर साल एक बार मीटिंग करता है और हर साल मीटिंग करने के बाद वो क्या करता है, रिक्रूटमेंट कराने का काम। मतलब कि वो रिक्रूटमेंट करवाता है कि हाँ कितने लोग काम करेंगे यूनिसेफ के अंदर, कितने लोग नहीं काम करेंगे यूनिसेफ के अंदर, कहाँ कहाँ पे कितने कितने लोग काम करेंगे। ये कौन काम करता है? Executive board. अब एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ये क्या काम करता है? पॉलिसी फॉर्म करने का, कि कौन सी पॉलिसी के थ्रू उनको काम करवाना है, क्या क्या पॉलिसी होनी चाहिए काम करने की। कोई सेट ऑफ रूल्स होते हैं, set of rules and regulation to achieve a specific goal, उसको अपन कहता है पॉलिसी। तो ये काम करता है पॉलिसी बनाने का कौन? Executive director. अब सेक्रेटरीट क्या होता है, जो एक्चुअल सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड करवाने का काम करता है। लेकिन इसमें मेन चीज़ ये है कि जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है वो इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप स्टैब्लिश और इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप मेंटेन रखने की कोशिश करता है, मतलब कि पॉलिसी बनाने वाले के बीच में और साथ में एग्जीक्यूटिव करने के बीच में, मतलब कि सेक्रेटरीट के बीच में और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के बीच में, इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप कौन बनाता है? Executive board. ये अपना हो गया structure of the UNICEF. Basically अपन ने ये ट्रायड देख लिया। अब अपन बात कर लेते हैं दूसरे ट्रायड की, मतलब कि फंक्शन वाला ट्रायड। फंक्शन क्या क्या होता है यूनिसेफ के, अपन इसको तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। बेसिकली इसके सात फंक्शन होते हैं और वो भी काफ़ी स्पेसिफाइड है। जैसे कि कई बार एग्जाम में आता है तो अपन लिख देते हैं सात फंक्शन वही स्पेसिफाइड होते हैं, जैसे कि पीएचसी के पांच कंपोनेंट होते हैं ना, वैसे ही यहाँ पे सात फ़ंक्शन इसके बेसिक फ़ंक्शन। तो सबसे पहले बात करते हैं हेल्थ से रिलेटेड, फिर प्रोटेक्शन से रिलेटेड और फिर कुछ सर्विसेज से रिलेटेड। हेल्थ से रिलेटेड बात करते हैं, दो है इसमें। सबसे पहला है हेल्थ एंड वेलफेयर, ठीक है, चिल्ड्रन हेल्थ एंड वेलफेयर, और दूसरा है primary health care services. Children health and welfare का जो मतलब है वो एकदम जनरल टर्म में कहा गया, मतलब कि ऐसे जनरली उनकी हेल्थ को प्रमोट कर देना, फिर इलनेस से प्रिवेंट कर देना, उनको बेसिक एजुकेशन प्रोवाइड करवा देना, ये सारी चीज़ें किसमें आ गई? चिल्ड्रन हेल्थ में, चिल्ड्रन हेल्थ एंड वेलफेयर में आ गई, ठीक है। जो दूसरी चीज़ है वो है children primary health care services. Primary health care services में जो सर्विसेज आती है वो लेट्स सपोज कि किसी को फर्स्ट एड करवाना है या फिर कोई माइनर इंजरी हुई है या फिर कोई माइनर डिसीज़ है, इन सब का ट्रीटमेंट कहाँ होता है? प्राइमरी हेल्थ केयर सर्विसेज में। और इसका मेन फंक्शन क्या होता है कि अगर कोई ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो गई है, डायग्नोस्टिक करवाना है, तब उसको क्या कराना पड़ेगा? सेकेंडरी हेल्थ केयर सर्विसेज तक पहुंचाना रहेगा, वो रेफरल सर्विसेज करवाना है। इसी ये भी एक्चुअल फंक्शन किसका? प्राइमरी हेल्थ केयर सर्विसेज का। तो ये दोनों चीज़ें हो गई हेल्थ से रिलेटेड। अब दूसरी बात है प्रोटेक्शन से रिलेटेड। अब प्रोटेक्शन से रिलेटेड क्या कर सकते हैं? तो चाइल्ड प्रोटेक्शन पहला फंक्शन हो गया, मतलब कि एक्चुअल में दो अपन ने यहाँ देख लिए तो इसमें पहला है, मतलब कि एक्चुअल में तीसरा है, बट इसके हिसाब से वो पहला है। तो चाइल्ड प्रोटेक्शन, चाइल्ड प्रोटेक्शन मतलब किस वे में चाइल्ड को प्रोटेक्ट करना वायलेंस के अगेंस्ट, अब्यूज के अगेंस्ट, और उसको गलत संगति में पड़ने से बचाना, ये सच में लिखा है। तो इन सब के अगेंस्ट जो है वो चिल्ड्रन को बचा के रखना, ये है चाइल्ड प्रोटेक्शन। मतलब कि ऐसे स्ट्रिक्ट लॉ बनवाना और उनको कैसे एग्जीक्यूट करवाना है और कैसे उनको आइडेंटिफाई करवाना है, ये पूरी पॉलिसीज और एग्जीक्यूशन स्टेप बनाना ताकि जो चाइल्ड है वो प्रोटेक्ट कर सके। ये काम किसका था? यूनिसेफ का था, प्रोटेक्शन के अंदर आ गया। दूसरी टाइप के प्रोटेक्शन वो है इम्यूनाइजेशन के थ्रू। इम्यूनाइजेशन का मतलब ये होता है कि किसी टाइप की वैक्सीन लगवा देना, वो भी सिक्स किलर डिसीज के अगेंस्ट। मतलब अब वो किलर डिसीज बढ़ चुकी है एक्चुअली में, अब जो इम्यूनाइजेशन है वो बहुत ही ब्रॉड हो चुका है आज की डेट में, लेकिन जब ये शुरू हुआ था तब सिक्स किलर डिसीज के अगेंस्ट, जैसे कि डीपीटी, हेपेटाइटिस और इस टाइप की जो डिसीज है, छः डिसीज थी उसके अगेंस्ट। लेकिन अब जो है वो पूरे इम्यूनाइजेशन शेड्यूल प्रोवाइड किया जाता है। पोलियो भी इसी के थ्रू जो है वो इराडिकेट हुआ था। तो अपन बात कर लेते हैं अब नेक्स्ट चीज़ की, इम्यूनाइजेशन अपन ने देख लिया। अब वाटर सप्लाई एंड सैनिटाइजेशन, मतलब कि वाटर अगर सप्लाई नहीं किया गया प्रॉपरली तो डिसीज के इंक्रीज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, और सैनिटाइजेशन अगर प्रॉपर नहीं तो अगेन डिसीज के इंप्रूव होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इन सर्विसेज को प्रोवाइड करवाना, मतलब कि दो और तीन कितने हो गए, पांच, अपन को दो देना बाकी है। दो कौन से देख लेते अपन ने, health and welfare, health and welfare services, दूसरा अपन ने देख लिया प्राइमरी हेल्थ केयर सर्विसेज। दूसरे खंड में अपन ने ये देखा, सबसे पहले चाइल्ड प्रोटेक्शन, दूसरा immunisation, water supply and sanitisation, तीन दो पाँच। अब बात करते हैं दो और की। दो और में सबसे पहला है child nutrition and child education. Child nutrition का मतलब है कि जो बेसिक न्यूट्रिशन है, जितनी उनकी मिनिमम डिमांड है वो किसी तरीके से उनको प्रोवाइड करवाना।
अब इसके तहत बहुत सारी उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन चलाए, बहुत सारे प्रोग्राम चलाए जिसके थ्रू क्या हो सके जो चिल्ड्रन हैं उनको बेसिक जो सप्लीमेंट डाइट है और जो एक्चुअल डाइट है वो दोनों के दोनों मिल सके। ये यूनिसेफ ने करवाया फर्स्ट। और दूसरी चीज़ है एजुकेशन, जो चाइल्ड की बेसिक एजुकेशन है वो उसको प्रोवाइड करवाना ताकि वो अपनी खुद की देखभाल खुद कर सके, अपनी उसमें खुद में अवेयरनेस आ जाए कि किस तरीके से उसको सेल्फ हाइजीनिक कंडीशन मेंटेन रखनी है। अगर इन्फेक्शन हो भी जाए या फिर कोई सिम्टम भी दिखने लगे सबसे पहले उसको क्या करना है, मतलब कि हॉस्पिटल में किस तरीके से जाना है और कौन कौन सी स्टेप उसको ऐसे लेनी है ताकि पहली बात तो वो किसी टाइप की कोई डिसीज में हो ही ना। तो ये बेसिक चीज़ें थी। सात फंक्शन अपन ने देख लिए, तीन कैटेगरी में डिवाइड भी कर दिया। पहला हेल्थ से रिलेटेड था जिसमें अपन ने health health and welfare, primary health के सर्विसेज देखा। दूसरे अपन ने child protection, immunisation, water supply and sanitisation देखा। तीसरे में अपन ने न्यूट्रिशन और एजुकेशन, ये अपन ने सात फंक्शन देख लिए। अब अपन बात कर लेते हैं इसकी कैंपेन की, जो थर्ड इसका पिलर था, मैंने बात की थी ना, तीन पिलर देखने वाले हैं। सबसे पहले स्ट्रक्चर, फंक्शन और कैंपेन। कैंपेन जो है वो गोबी है, मतलब कि गोबी, G O B I, G O B I campaign है। जी का मतलब है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए अपन को ग्रोथ चार्ट बनाना, मतलब कि अपन को मॉनिटर करना है कि हर इन्फेंट में कितनी ग्रोथ हुई है और कितने टाइम ड्यूरेशन में हुई है, इसके लिए अपन ग्रोथ चार्ट बनाते हैं। पहला ये हो गया। ओ का मतलब है ओरल रिहाइड्रेशन। एक्चुअल में क्या होता है कि जो चिल्ड्रन होते हैं उनमें बेसिक इन्फेक्शन हो जाता है कई बार रोटा वायरस के थ्रू। रोटा वायरस क्या करता है, डायरिया करवाता है, और डायरिया एक्चुअल में लीडिंग कोज है इन्फेंट मोर्टेलिटी का, ठीक है। मतलब कि इन्फेंट की जो डेथ होती है वो अधिकतर डायरिया की वजह से हो जाती है, जो कि एक्चुअल में रोटा वायरस की वजह से होता है। उसकी वैक्सीन भी लगा दी थी अपन ने वो इम्यूनाइजेशन वाले पार्ट में, लेकिन अपन को रिहाइड्रेशन भी करना है ताकि अगर वायरस हो भी चुका है, अगर इन्फेक्शन ट्रीट भी नहीं हो रहा, तब भी उसको रिहाइड्रेशन कराएं ताकि जो डायरिया हुआ था उसकी वजह से उसमें डिहाइड्रेशन ना हो। तो जी का मतलब था ग्रोथ, मॉनिटर कराने के लिए ग्रोथ चार्ट बनाना। ओ का मतलब था ओरल रिहाइड्रेशन। बी का मतलब है ब्रेस्ट फीडिंग। ब्रेस्ट फीडिंग करवाने के लिए, हाँ, ब्रेस्ट फीडिंग करवाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ब्रेस्ट फीडिंग से एक्चुअली में क्या होता है कि जो बेबी है उसको न्यूट्रिएंट्स तो प्रोवाइड होती हैं, साथ में इम्यूनोग्लोबिन्स भी प्रोवाइड होते हैं, जैसे कि आईजीजी और आईजीए, सॉरी आईजीजी नहीं प्रोवाइड होता, आईजीए और आईजीएम प्रोवाइड होता है बेसिकली। तो इसके थ्रू क्या होगा कि जो बेबी है उसके अंदर इम्यूनिटी आएगी, इन्फेंट के अंदर इम्यूनिटी आएगी। ओ जी का मतलब था ग्रोथ चार्ट के लिए मॉनिटर बनाना, ओ का मतलब था ओरल रिहाइड्रेशन, बी का मतलब था ब्रेस्ट फीडिंग, आई का मतलब है इम्यूनाइजेशन। अब immunisation against against six killer diseases, ये एक्चुअली में फंक्शन तो था ही, साथ में कंपोनेंट भी है। अगर आप इसके ध्यान से देखो तो आपकी जो चीज़ें फंक्शन में देखने को मिली थी उसका ही समराइज्ड वर्जन अपन को कहाँ देखने को मिला है, उसकी कैंपेन में। कैंपेन एक्चुअली में उन्होंने गोभी इसलिए रखा ताकि इन चारों चीज़ों पे तो मोस्ट फोकस ध्यान जाए जाए, ठीक है, इसलिए इन्होंने गोबी कैंपेन चलाया। तो इम्यूनाइजेशन के थ्रू इसको अगेन सिक्स किलर डिसीज के तहत आ, मतलब सिक्स किलर जो डिसीज़ हैं उनके अगेंस्ट में जो इम्यूनाइजेशन है, वैक्सीन हैं, वो प्रोवाइड करवाई जाए। तो ये था ओवरव्यू ऑफ यूनिसेफ। एंड अगर आप ये तीनों कंपोनेंट लिखते हैं, मतलब कि स्ट्रक्चर, फंक्शन और कैंपेन ढंग से लिख देते हैं, डिटेल में लिख देते हैं, मज़ा आ जाएगा चेक करने वाले को।